हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका जी के कोशन में आज का पहला सवाल है निमन लीखित में से किसे लोग पिरिये रूप से भारत के तोते के रूप में जाना जाता था ओप्सन है A. तानसेन ओप्सन है B. आमीर खुसरो इसका उत्तर है ओप्सन B. आमीर खुसरो सवाल नंबर दो है निमन लीखित में से किस समिती ने मोलिक करतब्बे को सामिल करने की सिफारिस की थी ओप्सन है A. स्वाणन सिंग समिती ओप्सन B. तारा पोर समिती इसका उत्तर है ओप्सन A. स्वाणन सिंग समिती सवाल नंबर तीन है कौन इंगलिस चैनल को तेर कर पार करने वाली पर्थम महिला थी ओप्सन है A. आरती साह ओप्सन B. उजवला राय इसका उत्तर है ओप्सन A. आरती साह सवाल नंबर चार है भारतिय मानक समय की गड़ना किसके कलॉक टावर से की जाती है ओप्सन है A. मिर्जापूर ओप्सन B. हमीरपूर इसका उत्तर है समय की गड़ना हमीरपूर के कलॉक टावर से की जाती है सवाल नंबर पाच है सोसन मार्ग के उपरी हिस्से में छोटे बालो जैसी सर रचनाएं होती हैं जिनें कहा जाता है ओप्सन है A. सीलिया ओप्सन B. ब्रोंकाई इसका उत्तर है ओप्सन A. सीलिया सवाल नंबर छे है ब्लू, जै या इंडियन रोलर कितने भारतिये राजियों का राजकिये पक्षी है ओप्सन है A. पाच ओप्सन B. चार ये पक्षी चार राजियों की राजकिये पक्षी है ओडिसा और तिलांगना और आंध्रपरदेश और करनाटक सवाल नंबर साथ है भारत में नीली क्रांती के जनक के रूप में किसे जाना जाता है ओप्सन है A. हीरलाल चोदरी ओप्सन B. सूस्री स्वामिनाथन इसका उत्तर है ओप्सन A. हीरलाल चोदरी सवाल नंबर आठ है भारत छोडो आंदोलन कब सुरू हुआ था ओप्सन है A. 1930 में ओप्सन B. 1942 में इसका उत्तर है ओप्सन B. 1942 में भारत छोडो आंदोलन शुरू हुआ था सवाल नंबर 9 है 2018 में यूनसको द्वारा निम्न लिखित में से किसे बिश्व धरोहर स्थल गोसित किया गया ओप्सन है A. मुंबई की विक्टोरियन गोधिक और आर्ट डेको एंसेंबल ओप्सन B. इतिहासिक सहर अहमदाबाद इसका उत्तर है ओप्सन A. मुंबई की विक्टोरियन गोधिक और आर्ट डेको एंसेंबल सवाल नंबर 10 है कौन सी गैस कोईले की खदाने में बिसफोर्ट का कारण बनती है ओप्सन है A. कारवन डायोकसाइड ओप्सन B. मिथेन इसका उत्तर है ओप्सन B. मिथेन गैस सवाल नंबर 11 है भवाई किस राज्ये का लोक निर्ते है ओप्सन है A. राजस्थान ओप्सन B. गुजरात इसका उत्तर है ओप्सन A. राजस्थान जह तो ओए यहां किसा राजस्थाण अवाई Gary कारण besides बना से भोक किसे दएप्सन मॉ्छ